Hello Friends, Swagat hai aap ka mere channel Priti's corner में। Aaj hum banayege इमली और गुड़ की खट्टी मीठी चटनी, जिसको आप dahi bhalle, आलू की टिक्की और पकौड़ों के साथ भी खा सकते हैं। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल हलवाई जैसे।
और इसे एयर टाइट कंटेनर या सॉस की बॉटल में फ्रिज में साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
चटनी बनाने के लिए मैंने दो कप इमली का पल्प लिया है।
पल्प बनाने के लिए मैंने 125 ग्राम इमली ली थी और उसको दो कप गर्म पानी में भिगो दिया था और फिर उसको मसल के स्ट्रेनर से पल्प को छान लिया है। पल्प की कंसिस्टेंसी देखिए, इसको बहुत पतला नहीं बनाना है। अब हम एक पैन में एक टीस्पून देसी घी लेंगे और एक टीस्पून क्रश किया हुआ लहसुन लिया है मैंने। अब इसको हल्का सा भून लेंगे जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। लहसुन को ज़्यादा नहीं भूनना है, इससे चटनी का टेस्ट बढ़ जाता है। यदि आप लहसुन नहीं खाते तो इसको स्किप कर सकते हैं। हमारा लहसुन भुन गया है, इसमें इमली का पल्प डालेंगे। मैंने दो कप इमली का पल्प तैयार किया है, इसको मिक्स कर लेंगे। इमली का पल्प तैयार करते समय इसमें ज़्यादा पानी ना मिलाएं, नहीं तो चटनी बनाते समय इसको बहुत देर तक पकाना पड़ता है। पर बिल्कुल थिक भी ना रखें क्योंकि इसमें गुड़ मिलाने के बाद ये काफ़ी थिक हो जाता है। अब हम इसमें आधा टीस्पून नमक डालेंगे, आधा टीस्पून काला नमक, आधा टीस्पून भुना ज़ीरा पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर।
कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से इसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है और ये हल्का सा तीखा होता है, तो इससे हमारी चटनी का टेस्ट बढ़ जाता है। अब सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे।
अब हम इसमें गुड़ मिलाएंगे। मैंने एक कप गुड़ लिया है क्रश किया हुआ। क्रश करने से गुड़ बहुत जल्दी से मेल्ट हो जाता है।
अब हम थोड़ा-थोड़ा करके गुड़ डालेंगे। गुड़ आपस में चिपक जाते हैं तो एक साथ डालेंगे तो छींटे पड़ सकते हैं, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे।
मैंने सारा गुड़ डाल दिया है। अब हम इसे मिक्स करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी थिक ना हो जाए। आप गुड़ की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा या बढ़ा सकते हैं।
हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है और इसमें एक बॉयल भी आ गया है। अब हम इसे पाँच मिनट तक कंटिन्यू हाई फ्लेम पर पकाएंगे। गुड़ बहुत जल्दी से ठीक हो जाता है। और यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें तीन टेबलस्पून चीनी मिलाएंगे।
चीनी मिलाने से गुड़ और इमली का टेस्ट बैलेंस हो जाता है और एक अच्छा सा टेक्सचर आता है चटनी में।
चीनी मिलाने के बाद भी दो से तीन मिनट इसे हम पका लेंगे और बस इसके बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि इसे ज़्यादा थिक कर दिया तो ठंडा होने के बाद ये काफ़ी थिक हो जाएगा। अगर आपको चटनी ज़्यादा थिक चाहिए तो आप थोड़ी देर से और पका सकते हैं, पर मुझे इसी कंसिस्टेंसी की चटनी चाहिए तो मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इसे थोड़ा सा चला के ठंडा कर लेते हैं। आधा घंटा में ये चटनी ठंडी हो गई है। अब इसका टेक्सचर देखिए, लग रही है ना बिल्कुल हलवाई जैसी। तो यदि आपको ये रेसिपी पसंद हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thanks for watching my channel. Take care and bye bye. Happy Holi.